तो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए एक ऐसा जूस लेके आई हूँ जिसे पीने के बाद आप कम से कम सौ से ज़्यादा बीमारियों से सुरक्षित रहेंगे और आपके शरीर में बिल्कुल भी खून की कमी नहीं होगी और बहुत ही झटपट से बनने वाला जूस है, क्योंकि ये जूस जब हम मार्केट में पीने जाते हैं तो काफ़ी महँगा मिलता है और घर पर ये बहुत ही ज़्यादा सस्ते में बहुत कम चीज़ों से बन के तैयार हो जाता है। और इसमें बहुत ज़्यादा आपको ज़्यादा मिक्सी एकदम जो जूसर होता है ना, मिक्सी वाला जूस वो नहीं लेना है। आप इसको सिंपल तरीके से भी अपने घर पे बना सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से। तो आज मैं आपको इसमें काफ़ी टिप्स एंड ट्रिक बताऊंगी, तो आप उनको ज़रूर फॉलो करना। तो आपका जो जूस है मार्केट से भी ज़्यादा टेस्टी और अच्छा बनेगा, आप हमेशा हष्ट-पुष्ट और स्वस्थ रहेंगे। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट कर लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर ले ली हैं दो गाजर। ये काफ़ी बड़ी बड़ी गाजर हैं, इसलिए मैं दो ली हैं, छोटी हैं तो आप तीन से चार भी ले सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, सारी गाजरों का जो जू वो छिलका है वो हम निकाल देंगे। तो अच्छे से इनका छिलका हम निकाल देंगे। कोई भी वाइट पार्ट ऊपर दिखेगा उसको हम हटा देंगे इसमें से। ये देखिए, इस तरह से मैंने यहाँ पर सारी गाजरों का छिलका निकाल दिया है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम इस तरह से रफली चॉप कर लेंगे। तो मोटा मोटा ही हमें रफली चॉप कर लेना है। अगर आपके पास मिक्सी का जार नहीं है तो आप ग्रेट करके भी जूस को निकाल सकते हैं, यानी कि जो ग्रेटर होता है उससे आप ग्रेट करके आराम से जूस निकाल पाएंगे। तो इस तरह से देखिए मैंने रफली चॉप कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम एक चुकंदर। चुकंदर का फ्रेंड्स आपको पता ही है कि कितने सारे फ़ायदे होते हैं। तो चुकंदर का भी जो छिलका है वो निकाल के अच्छे से इसको भी हम रफली चॉप कर लेंगे। तो अब हम चुकंदर को भी थोड़ा सा मोटा मोटा ही चॉप करेंगे। चुकंदर आपको पता ही है कि एनीमिया की कमी जो होती है शरीर में, खून की कमी, उसको पूरा करता है। और हमारे शरीर में कैसी भी थकान कमजोरी होगी, इसे पीने के बाद आप बिल्कुल भी स्वस्थ रहेंगे। और गाजर से आपको पता ही है कि आंखों की रोशनी बढ़ाता है और गाजर हमारी स्किन को भी काफ़ी अच्छा करता है। अब हम लेंगे यहाँ पर एक मिक्सी का जार और इसमें हम ये सारी गाजरों को डाल देंगे। मैं आपको पहले बताया है कि अगर आप मिक्सी के जार में नहीं बनाना चाहते हैं जूस तो आप सारी चीज़ों को ग्रेट करके भी जूस को बना सकते हैं, तब भी काफ़ी जूस बन जाएगा अच्छे से। तो अब हम इसमें जो चुकंदर और गाजर हैं उनको हम डाल देंगे। आपको पता ही है फ्रेंड्स कि गाजर हमारी हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती हैं, आंखों की रोशनी बढ़ाती हैं और बहुत ज़्यादा एकदम स्किन को अच्छा करती हैं। अब हम डालेंगे इसमें आंवला। आंवला के तो अनगिनत फ़ायदे हैं। ये इसमें विटामिन सी जो होता है भरपूर मात्रा में होता है और ये हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है। अगर हमारा इम्यूनिटी सिस्टम ही स्ट्रॉन्ग रहेगा तो हमें कोई भी बीमारी कभी भी नहीं घेर पाएगी। अगर वो वीक रहेगा हमारा इम्यूनिटी सिस्टम तो हमें काफ़ी सारी बीमारियां हो जाएगी। हम चाहे कितनी भी दवाइयाँ खा लें तब भी हम स्वस्थ नहीं रहेंगे। तो ये आंवला डालना बहुत ज़रूरी है, ये हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। अब मैंने यहाँ पर ले लिया एक अदरक का टुकड़ा, जिसको मैं रफली चॉप करके डाल रही हूँ। और जो अदरक होता है उससे भी गैस, अपच, कब्ज सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है।
थोड़ी सी मैंने यहाँ पर ले ली है पालक की पत्तियाँ, इनको भी मैं रफली चॉप करके डाल रही हूँ इसमें। पालक को आपको पता ही है कि आयरन से भरपूर होता है, इससे भी हमारा शरीर स्वस्थ रहता है, स्किन एकदम चमत्कार, चमक, चमकदार बनती है, बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होता है पालक। जो जो चीज़ें मैं इसमें ऐड कर रही हूँ, समझ लीजिए ये दवाई का, आप दवाई का काम करेंगी ये आपके शरीर में, बहुत ज़्यादा हेल्दी रहेगा। तो अब हम इसमें सिर्फ दो से तीन चम्मच पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं डालेंगे, सिर्फ दो से तीन चम्मच इसलिए डाल रहे हैं जिससे कि अच्छे से आसानी से इसका पेस्ट बन जाए। तो बढ़िया से इसका एक फ़ाइन पेस्ट बना के तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए, सारी चीज़ों का मैंने एकदम फ़ाइन पेस्ट बना लिया है। अब हम क्या करेंगे, हम लेंगे एक बाउल और लेंगे इस तरह का एक स्ट्रेनर और इसमें हम सारे जूस को निकाल देंगे। अगर आपके पास इस तरह का स्ट्रेनर नहीं है तो मैं आपको एक और ट्रिप बताऊंगी, उससे भी आप ये कर सकते हैं, काफ़ी आसानी से आप जूस निकाल सकते हैं। तो थोड़ा सा मिक्सी के जार में पानी डाल के भी मैंने डाल दिया है। इससे क्या करेंगे, हम स्पैचुला से थोड़ा थोड़ा सा इस तरह से दबाते जाएंगे तो आप देखेंगे कि काफ़ी सारा जूस जो है नीचे निकल आएगा और जो पल्प पल्प है वो ऊपर रह जाएगा। अगर आपके पास ये नहीं है स्ट्रेनर तो मैं आपको बताऊंगी दूसरा तरीका कि उससे भी हम निकाल सकते हैं, उससे इस स्ट्रेनर से भी ज़्यादा अच्छा जूस निकल आएगा काफ़ी आसानी से। तो जितना इससे निकल रहा है उतना आप निकाल दीजिए। ये देखिए काफ़ी सारा इसमें से अभी जूस निकल गया है, अभी अभी बहुत सारा जूस बचा हुआ है। तो मैं यहाँ पर लूँगी एक कपड़ा, मैं अक्सर इसी कपड़े को यूज करती हूँ जब भी मैं जूस वगैरह बनाती हूँ, कोई भी रेसिपी बनाती हूँ तो इसी कपड़े को यूज कर लेती हूँ। अब हम इसमें सारे मिक्स को डाल देंगे इस तरह से और इसको इस तरह से फोल्ड करके अच्छे से टाइट हाथों से पकड़ लेंगे और अच्छे से इसको हम निचोड़ेंगे। ये देखिए ऐसा लग रहा है कि इसमें कितना सारा रस भरा हुआ है, पूरा रस एक एक बूंद बूंद इसमें से निकल आएगी। बहुत अच्छा तरीका है ये, स्ट्रेनर से भी ज़्यादा बेस्ट तरीका है। इतना अच्छा तो आप जूसर में भी नहीं निकाल सकते, इतना अच्छा आप इस कपड़े में ये जूस निकाल पाएंगे। बट फ्रेंड्स आपको ध्यान रखना है कि हाथों को पहले आप अच्छे से साफ धोना, उसके बाद ये तरीका करना है। नहीं तो क्या हुआ, अगर आपके हाथ गंदे होंगे ना तो ये जूस निकालते से आपको और ज़्यादा बीमारी बन जाएंगी फ़ायदा के बजाय। तो आप हाथों को साफ़ कर लीजिएगा। तो ये लीजिए हमारा एकदम टेस्टी सुपर healthy जूस बनके तैयार है। देखिए इसका कलर आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा लाल है। सोचिए शरीर में आपको कितना खून मिलेगा इससे, आप खुद सोच सकते हैं। अब इसको हम एकदम फ्रेशनेस देने के लिए मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी फ्रेश पुदीने की पत्तियाँ। अगर आपके पास है तो डालना, वरना आप इसको स्किप भी कर सकते हैं, पूरी तरह से ये ऑप्शनल है। इससे बस इसमें एकदम फ्लेवर अच्छा आ जाएगा, एकदम बढ़िया फ्रेशनेस आएगी इसे पीने से। तो अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स कर दिएगा। आप चाहे तो इस जूस को थोड़ा ठंडा ठंडा या नॉर्मल भी पी सकते हैं। अगर ठंडा पीना चाहते हैं तो थोड़ा आप फ्रिज में रख दीजिए थोड़ी देर के लिए। अब हम दो ग्लास लेंगे, इसमें डालेंगे हम थोड़ा थोड़ा सा नमक। अगर आप नमक नहीं पसंद करते हैं तो आप इसको स्किप कर दीजिएगा। और इसमें आप अपने ठंडे ठंडे जूस को सर्व करेंगे।
ये देखिए कितना ज़्यादा एकदम बढ़िया लग रहा है देखने में। कोई बता ही नहीं पाएगा कि ये आपने घर पे बनाया है या मार्केट से लेके आए हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी, एकदम मीठा जूस बन के तैयार होता है। तो फ्रेंड्स, आप इन सर्दियों में भरपूर सब्जियां मिलती हैं, गाजर भी काफ़ी सस्ती मिलती हैं, चुकंदर भी काफ़ी सस्ते मिलते हैं। तो आप भी एक बार इस जूस को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बच्चों को पिलाइए, बड़ों को पिलाइए, आप खुद पीजिएगा, बिल्कुल भी आपको कमजोरी महसूस नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी वीडियो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करें। Bye bye.